त्यांत चलिंग टूंए तो आप सभी को पता है कि आंसर कहां करते हैं पूल सेक्शन में कड़े हैं अगर किसी को डाउट हो तो आप पूछ भी सकते हो मुझसे चैसें मेंद सेक्षण में लिए कि सकते हो चलिए तो यह देखने लाश्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था तो लाश्ट क्लास में सबसे पहले चीछ पढ़ाए गई थे त्रिभुज यानि ट्राइंगल ट्राइंगल या त्रिभुज होता क्या है एक बंदाक्रिती होती है जो तीन भुजाओं से घेरी होती है ठीक है जिनकी लाख क्लाश शोट गए थे वो इस पेसले ध्याम से सुनेगी ठीक है बंदाक्रिती होती है जिसमें तीन भुजाएं होती है बंद होना जरूरी है तो इ आनी आंगल को अगर हम देखें उनके त्रिभुज के कोण को देखें तो कोनो के आधार पर थ्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं वह तीनों के नाम क्या कया थे पड competit घ्याइगल तैंड और प्रेक्वित्वर किसे कहैं तो कोई भी एक ऑइसा त्रिभुज जिसके तीनों ही कौन अगर मैं बोलो ये तीन कौन होते हैं किसे भी त्रिभुज में तीन कौन होते हैं तो किसे भी त्रिभुज के जो तीनों कौन है अगर तीनों ही के तीनों कौन नियून कौन हो मतलब तीनों ही कौन 90 डिगरी से कम हो तो ऐसे त्रिभुज को क्या कहेंगे, लिएन कोन त्रिभुज कहेंगे, खाफी आसांता, सम कोन त्रिभुज किसे कहेंगे, कोई ऐसा त्रिभुज, जिसमें कोई एक कोन 90 डिगरी का हो, यहां ध्यान रखेगा, एक ही कोन, तो अगर कोई एक कोन 90 डिगरी का हो जाए, इस तर तो कोई कोई एक면 कोई विए यह यह कुई पढ़ाई गई थी इसके बाद documented पीघहाई गया था ठीक है उसके बारे में फिर से रिवाइस करें अच्छा जिनके छूट गए थे न क्लास कोई दिकत नहीं संभाहूर प्रिवूज हम लोग आज फिर से पढ़ ले ठीक है तो यह सारी चीजे पढ़ाए गए थी या नहीं सभी लोग चैट सेक्शन में लिख कर बताएं तो बताएं में यह सारी चीजे याध है य नहीं आप सभी को Y या N ठीक है तो सभी को ये चीजे याध है तो अगर सभी को ये चीजे याध है तो एक TEST लेते हैं अपको पता है कि हर क्लास के स्टार्टिंग में एक recall question होता है तो recall question का मतलब क्या एक ऐसा question जो पिछले कोई भी चैक में अंसर नहीं देगा अभी लोग पोल सेक्षन में अंसर देगा तो अभी आपके स्क्रीन पर एक कोश्चन दिख रहा हो तो यह त्रिभुज है जिसके तीनों कोनों के माप आपको दिये गए यह कोन 30 डिगरी का है दूसरा 50 और तीसरा 100 डिगरी का है तो आपको यह बताना है कि यह जो त्रिभुज होगी या त्रिभुज कैसा त्रिभुज है नियून कोन है अधिक कोन है समकोन है या इन में से कोई नहीं तो आप अंसर कहा करोगी पोल सेक्षन में जाकर अंसर करोगी तो पोल्स चैट में अभी कोई कुछ नहीं लिख पाएगा क्योंकि चैट को मैंने अभी बंद कर रखा है तो आपको अंसर कहां करना है पोल सेक्षन में जाकर करना है पोल के बादे में अगर किसी को नहीं पता तो जैसे ही मैं पोल को end करूँगा तो चैट में आप पूछ लेना मुझसे किसी को अगर पोल का नहीं पता तो अभी तो चैट में कुछ नहीं लिख पाओगे लेकिन जैसे ही मैं पोल को end करूँगा तब आप चैट में लिख देना और यह कोश्चन काफी आसान सा कोश्चन है यह त्रिवज किस प्रकार का त्रिवज है अगर तीनों ही कोन के माप आपको बता है अगर आपने last class कियो और सारी चीज़े आपको याद है तो आप काफी आसाने से अंसर कर पाओगे अच्छा किसी का कोई doubt है क्या किस कोई तो है जो माइकान करके भी बूला था चलिए अभी भी आधे बच्चे ही अंसर कियो काफी बच्चे हैं जो अंसर नहीं कर रहे तो आपको क्या करना है अंसर जरूर करना है अच्छा एक चीज और है आपकी attendance जो है तब ही लगती है जब आप class में 80% समय तक रहते हो दूसरी बात आपके attendance तभी लगती है जब आप poll section में answer करते हो तो इसलिए मैं बार-बार करता हूँ poll section में answer करना जरूरी है अब आप poll section में answer करोगे class में active रहोगे तभी जाकर आपकी attendance लगती है तो answer चाहे गलत हो या सही हो answer जरूर करना है poll section ताकि आपकी attendance लग सके चली अब मैं poll को end करता हूँ poll को end करते हैं और अब कोई भी आपका doubt तो क्या करोगे chat section में लिखते होगे अब chat आपका open है और अगर किसी को poll का answer poll नहीं आता आपके mobile में तो भी आप chat में answer कर सकते होगे चली तो यहां त्रीबुच को देखे तो कोन क्या है एक कोन 30 डिगरी का है दूसरा 50 डिगरी है तो 30 डिगरी के बारे में आप क्या बोलोगे या तो 90 डिगरी से कम है यानि या एक noon कोन है तो पहला कोन हमें क्या दिखा noon कोन दिखा ठीक है दूसरा 50 डिगरी तो 50 डिगरी क्या है यह अभी 90 डिगरी से कम है मतलब यह अभी एक noon कोन है मतलब दो कोन कैसे मिल गए है 90 डिगरी से कम मिल गए अब अच्छा जो भी answer यह दे रहे हैं या भी दे रहे हैं एक बार ध्यान से सुन ले आप सभी को समझ में आ जाएगा अब अगर 100 डिगरी को देखें 100 डिगरी कैसा है 90 डिगरी से अधिक दिख रहा होगा 90 डिगरी से अधिक है तो क्या कहेंगे यह एक अधिक कोन है तो यह एक अधिक कोन है तो यह त्रिबुज जो भी त्रिबुज है तो इसमें एक कोन हमें क्या दिख रहा है 90 डिगरी से अधिक तो ऐसे वाले त्रिबुज को ध्यान से सुनिए ऐसा त्रिबुज जिसका एक कोन 90 डिगरी से अधिक हो उसे क्या कहते हैं अधिक कों त्रिवुज कहते हैं अभी तो बताया था आपको और लाश्ट कलास में भी पढ़ाई गई थी काफ़ी डीटेल में पढ़ाई थी लाश्ट कलास में तो ऐसे क्वें जिसका मांग यह कौं अधिर 100 डिगरी से अधिक है तो अधिक क्या होगा अधिक कुंत्री बुज होगा यानि अप्ट्यूस आंगेल त्राइंगल होगा तो इस question का answer क्या हुआ? Option number B किखे? अब मुझे ये बताएं जिन्सके भी answer A थे सरोज God Gamer और RP Fijal आप सभी के answer A या D थे आप सभी को समझ में आया या नहीं इसका answer B क्यूं है? क्योंकि A कुन 100 डिगरी का है तो या 90 डिगरी से अधिक है तो इसलिए या अधिक कुन त्रीबुज हो जाएगा? ठीक है तो आपको ध्यान से देखना है कि 100 डिगरी एक कुन तो अधिक कुन त्रीबुज हो गया? तो आप सभी को चली तो आप लोग ये बता है चैट सेक्शन में लिखके इसके अलावे लाश्ट क्लास में कुछ और पढ़ाया गया था या नहीं? सभी लोग चैट सेक्शन में लिखकर बताएगे सम बाहुत रिबुज के बारे में पढ़ाया गया था या नहीं? सम्भाहु त्रिवुज के बारे में पढ़ाया गया था या न? ठीक है तो इक बार जल्दी से रिवाइस कर लेंगे फिर उसके आगे हम लोगा सम्भाहु त्रिवुज पढ़ेंगे तो जल्दी-जल्दी provision करते हैं, ठीक है? जल्दी-जल्दी कि संभाहु त्रिवुज किसे कहते हैं एक ऐसा त्रिवुज ठीक है मैं बता रहा हूं आर्थी ठीक है ध्यान से देखें संभाहु त्रिवुज किसे कहते हैं तो ऐसा कोई त्रिवुज जिसके तीनों ही भुजा बराबर होती है यहाँ ध्यान से देखें आपके साथ लाज्ट क्लास में पढ़ाई गई थी, अच्छा माईक अपना बन रखेंगे, कोई भी डाउट हो, चैट सेक्षन में लिख दे, तो सभी भुजाएं अगर बराबर है किसी त्रिवुच के तूसे क्या कहेंगे, सम बाहुत्रिवुच कहेंगे, यानि इस त्रिव प्रकार एक बार फिल से बता दीजिए, प्रकार मतलब त्रिवुच के प्रकार, तो त्रिवुच तीन प्रकार के होते हैं भुजा के आधार पर, तो भुजा के आधार पर अगर तीन प्रकार देखोएं, तो भुजा के आधार पर, ये सारी चीज लाट क्लास में भी इसलिए मैं इसे जल्दी से बता रहूं एक रिविजन की तरह तो त्रिभुज के भुजाओं के आधार पर इसे तीन परकार में बाटते हैं समभाहू, समदिभाहू और विसमभाहू ठीक है तो एक एक करके हम लोग पढ़ते हैं सभी चीज़े तो समभाहू के बाद रहे ने क्या बताया इसके तीनों ही भुजाएं बराबर होगी ठीक है तो पहला चीज़ आपको यही ध्यान रखना है कि समभाहू त्रिभुज में उसके तीनों ही कौन साथ दिगरी के होते हैं तो समभाहू त्रिभुज में तीनों ही कौन साथ दिगरी के ही होंगे तो इसका तीनों को भी बराबर होगा यह भी चीज़ लाट्ट क्लास में पढ़ाए गई थी अच्छा मुझे यह बताएंगे यह जो भी त्रिभुज दस सेंटिमेंटर है और YZ के विलंबाई भी दस सेंटिमेंटर है तो मुझे ये बता है कोन X का मान कितना होगा जल्दी से बता है कोन X का मान कितना होगा कोन Y का मान कितना होगा कोन Z का मान कितना होगा जल्दी जल्दी चैट सेक्षने बता है ये लाश्ट क्लास में भी मैंने नहीं बराबर हैं तो 3 ढूं कितना होगा साठवी का होगा विच्छ याद्या था इसलिए में इतना संशेपन बता लाश च्छार्स में काफी डिटेल में यह चीज पताई गए ठीक है यह सारी बाते आपको याद है नहीं अब हम लोग नेक्ट पढ़ते हैं इसके आगे तो इसके आगे क्या पढ़ना है संदिबाभूत्रिबुज इंगलिस में क्या बूलेगे आइसोसेलस्ट रांगल अब हम लोग आज के फर्स्ट टॉपिक पढ़ गाए एक तरीके से देखा जाए तो आज की हम लोग ये फर्स् को अगर तोड़ो तो क्या क्या मिलेगा पहला चीज मिलेगा सम दूसरा चीज मिलेगा द्वी तीसरा मिलेगा बाहू ठीक है तो सम का मतलब क्या होता है बराबर द्वी का मतलब क्या होता है दू और बाहू का मतलब क्या होता है घुजा है ठीक है तो आप इसके सब्दों को देखो तो सब दूसरे आप क्या बोल सकते हो ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं बराबर हो संदी बाहु दो भुजा बराबर ठीक है तो ऐसा त्रिभुज जिसका दो भुजा बराबर होगा उसे ही क्या कहेंगे संदी बाहु त्रिभुज कहेंगे नाम से ही क्लियर हो तो यहाँ definition को भी देखो वही चिलिक रखा है यादि किसी त्रिमुज की दो भूजाएं बराबर हो उसे संदी बाहु त्रिमुज कहेंगे या तो काफी आसान था नाम से ही clear होगे चलिए अब अगर इस उदाहदर को देखें तो इस उदाहदर में आपको क्या दिख रहा है क इस वाले चित्र में हमें दिख रहा है AC और AB ये दोनों भूजाएं हैं और ये दोनों भूजाएं की लंबाई हमें दिख रही है बराबर है AC और AB हमें बराबर दिख रही है और दोनों ही की लंबाई ये centimeter तो हम क्या कहेंगे ये दो भुजा बराबर है और ये BC की लंबाई अलग है ठीक है तो हम इस वाले त्रिभुज वो क्या कहेंगे ये त्रिभुज एक समदी बाहू त्रिभुज है ठीक है तो इसी तरीके से अगर मैं एक और त्रिभुज बना दू तो आप लोग बताऊगी ये समदी बाहू त्रिभुज है या नहीं अगर मैं यहाँ पर देदू ये 15 centimeter ये 15 centimeter और ये 12 centimeter तो त्रिभुज एकस वाइजड सम्धि बाहुत्रिबुज है या ने अभी लोग बताएं तो हमें दिख रहा है कि इसकी दो बुजा है xy और xz ये दोनों कैसी है बराबर दिख रही है दोनों ही 15 cm की है तो दो बुजा अगर बराबर है तो क्या कहेंगे या एक सम्धि बाहुत्रिबुज है तो ये एक सम्धि बाहुत्रिबुज है यस ठीक है चले अब कोन के बारे में देखते है सम्धि बाहुत्रिबुज के बारे मैंने क्या बताया इक्विलेक्टल ट्राइंगल में क्या बताया कि उसके तीनों ही कोन बराबर होते हैं और तीनों कोन के मान कितने होते हैं 60 डिगरी के होते हैं ये चीज़ आपको याद होने चाहिए समधी बाहुतरी बुझ में क्या होगा तो किसी भी समधी बाहुतरी बुझ में उसके दो कोन बराबर होते हैं सबसे पहला बात ये ध्यान रखेगा, किसी भी सम्धिबाहु त्रिभुज में क्या होगा, उसके दो भूजा तो बराबर होंगे ही होंगे, दो कुन भी बराबर होंगे, कोई दो कुन बराबर होंगे, तीसरा कुन बराबर नहीं होगा, तो वो कौन से दो कुन बराबर होंग और A B ये दो भूजा बराबर दिख रही है तो A B के सामने कौन सा भूजा है कौन है तो A B के सामने हमें दिख रहा है A B के सामने C है उसी तरीके से अगर मैं A C के सामने देखू A C के सामने कौन सा कौन दिख रहा है तो A, C के सामने हमें कोन B दीख रहा है तो यहां से हम क्या कह सकते है कि इस चित्र में हम कह सकते है A, C और A, B बराबर है तो A, C के सामने हमें दीख रहा है कोन B और A, B के सामने दीख रहा है कोन C तो यह दोनों कोन B बराबर होंगी कि यह समझ में आया या नहीं आये जो भुज्वा बराबर होंगी उसके सामने वाले कुन भी भराबर हो चुन हो वाई है difference अगर यह मैंने बनाए इस तारीके से कि एक बार और एक उदाधन से समझें कोसिस करेंगे इस सारी चीज़े समझ में आ जाएगी ठीक है इस त्रिभुच का नाम है त्रिभुच पी क्यू आर जिसमें दे रखाए एक पी क्यू की लंबाई दस सेंटिमीटर है पी यार की लंबाई भी दस सेंटिमीटर है और की लंबाई आठ सेंटिमीटर है तो हम क्या कह सकते हैं इस त्रिभुच में पी क्यू और पी यार बराबर है तो दो भुजा बराबर है तो यह समझी बाहुत्रिभुच है यानि आइसोसेले स्ट्राइगल ठीक है तो यह मुझे बताएं पीक्यू के सामने कौन सा कौन है पीक्यू के सामने अगर देखो तो मैं दिख रहा है पीक्यू के सामने कौन आर दिख रहा है इस तरीके से भी आप देख सकते हो पी य अर के सामने पहले PQ देख लिए अभ प्यास देखते हैं तो pad के सामने कौन की आर डिखंछा है कि इस तरीके से आप देखना PQ और PR बनाबर है तो PQ के सामने कौन सा है PQ के सामने हमें दिख रहा है कोन R ठीक है तो दो कोन भी बराबर होगा, अब समझ में आया या नहीं आया, जो भी बच्चे बोल देते इन, अब बताएंगे समझ में आया ये बात या नहीं आया, वाई या न, अगर ये समझ में आ गया, तो एक question और मैं देता हुआ, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, बताना है कि ये एक क्रिब हुजे जिसका नाम है A, B या नाम मैं दे दे रहा हूँ T, L, M ठीक है? T, L, M जहां पर ये 90 डिग्री है ठीक है? अब ये दे रखा है कि T, L और L, M की लंबाई बराबर है T, L और L, M की लंबाई बराबर है जिसे मैं दूसरे कलर से भी दिखा दे रहा आँ थाकि आपको आसानी से समझ में आ जाये तो T, L और L, M की लंबाई बराबर है तो मुझे बताएं, इस तरह मुझ में कौन दो, कौन बराबर होगा? कौन से दो कुन बराबर होंगे कौन से दो कुन बराबर होंगे आपको अलग-अलग करके लिखना होगा तो हम क्या कह सकते हैं द्यान से दिखेगा TL और LM आपस में बराबर है ठीक है तो यह समझ में आया है TL और LM बराबर है TL के सामने आप देखे सामने कौन सा एंगल तो तील कर सामने हमें दिख रहा है कों एम तो मैंने यहां पर लिख दिया को आपस में बराबर हो तो तो हम क्या कह सकते हैं, इस त्रीबुज में कोन M और कोन T आपस में बराबर हो, ठीक है, तो आई है, हाँ, बुलिए क्या डाउट रहा आपका, क्या डाउट है क्या आपका, चलिए, तो अब देखते हैं क्या क्या चीजे हमने पढ़ी सम्दी बाहुत्रीबुज में, तो ठीक, एक बार और बता दे रहाँ, इस वाले को फिर से बहें बता दे रहाँ, ठीक, एक बार मैं फिर से ये पूरी चीज मीटा कर रिपीट कर दे रहाँ, अगर मैं इस तरीके से कोई त्रीबुज बनाऊ, टी, एल, एम, जो ये बच्चे रिपीट करने बोले थे, एक बार और ध्यान से सुनिएगा, काफी आसान है, तो यहाँ पर मुझे ये बोला गया है कि टी एल और एलेम, ये लंबाई बराबर है, तो टी एल और एलेम अगर बराबर है, तो इसके सामने वाले कोई भी होंगे, बस इतना ही आपको ध्यान रटना है, तो टी एल के सामने कौन सा कौन है, तो टी एल और एलेम अगर बराबर है, तो टी एलेम के सामने कौन सा कौन दिख रहा है, तो इसके सामने कौन टी है, हम क्या कहेंगे, कौन एम और कौन टी आपस में बराबर हो, ठीक है, तो ऑपस में बराबर हो गई, अब बताएंगे या तेंडर, आपको समझ में आया या नहीं? आगे साँ. ठीक है, अगर आ गया, तो अब लोग क्या पढ़ते हैं? नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, विसंबाहूत रीबुझ तो, विसम बाहु त्रिभुज क्या होता है जैसे कि मैंने बूला सम बाहु सम बाहु में क्या बूला गया तीनों ही भुजा बराबर होती है सम दी बाहु में क्या बूला गया दो भुजाएं बराबर होती है विसम बाहु त्रिभुज में क्या होगा ऐसा त्रिभुज जिसके तीनों ही भुजाएं अलग-अलग हो अच्छा आप बताए मेरी स्क्रीन आप सभी को दिख रही है या नहीं दिख रही है चाह किसी को मेरी स्क्रीन नहीं दिख रही है अब मुझे पता है आप में से किसी को मेरी स्क्रीन अभी नहीं दिख लिए होगी अब मेरे स्क्रीन दिख लिए हां तो देखें अगर किसी हम लोग क्या देखने आ रहे विसम बाहु त्रिबुझ तो फिर से इसके परिभासा या डेफिनेशन पढ़ने से पहले आप लोग यह देखो इसका नाव तो विसम बाहु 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 मतलब तो आप कई बार जान चुक है वाहु मतलब भुझ आ विसम मतलब अलग-अलग तो ऐसा कोई त्रिबुच जिसके सभी भुजाएं अलग-अलग हो तो उसे क्या कहेंगे विसम बाहुत्रिबुच कहेंगे यानि स्कैलेंड ट्राइंगल कहेंगे तो इस सवाद त्रिबुच में हमें क्या दिख रहा है A, B, A, C और B, C तीनों ही भुजा के मान अलग-अलग है हम क्या कर सकते हैं A, B, A, C के बराबर नहीं है अच्छे ये ध्यान देना इसका साइन का मतलब बता है बराबर और अगर मैं इस तरी कैसे लिख दू तो इसका मतलब भुआ बराबर नहीं है तो इसका मतलब बराबर नहीं है नौट इक्वल तो हम क्या कर सकते हैं A, B, A, C के बराबर नहीं है और A, C, B, C के बराबर नहीं है मतलब कोई विख दू भुजा आपसम बराबर नहीं है तो यह क्या होगा विशम बाहुत्री भुज होगा ठीक है बस इतना ही आपको ध्यान रखना है विसम बाहु मतलब जिसके तीनों ही भुजा अलग-अलग हो ठीक है? तो विसम बाहु त्रिभुज में और क्या जानना है? विसम बाहु त्रिभुज में सभी कोन भी अलग-अलग होते हैं तो इसके तीनों ही कोन क्या होंगे? अलग-अलग माप के होंगे. तो क्या-क्या बतायागे आप तक? सम वाहुत्री भुज में तीनों भुजा बराबर होगी? ध्यान से सुनिएगा, एक बार में बड़ा संच्छेप में रिवाइस कर वगा. सम वाहुत्री भुज में क्या होगा? तीनों ही भुजा बराबर, तीनों ही कोन बराबर? तीनों कोन के मांग साथ डिग्री, ठीक है? सम दिवाहुत्री भुज में क्या होगा? दो भुजा बराबर, दो कोन बराबर? कौन से दो कोन बराबर? जो भुजा बराबर है उसके सामने वाले कौन बराबर होगे ठीक है विसंभा हो तरे बुज में क्या होगा तीनों ही भुजा बराबर नहीं होगे तीनों ही भुजा अलग अलग होगे और जब तीनों ही भुजा अलग अलग होगे तो उसके तीनों कोन भी अलग अलग होगे तो अगर सारी चीज समझ में आगे तो वाई लिखेंगे अदर्वाइज आप या डाउट भी लिख सकते हो अगर कोई डाउट नहीं है तो अभी आपके स्क्रिंग पर एक कोश्चन दिख रहा है और आपको बताना है कि यह जो भी त्रिभुज आपको दिख रहा है यह त्रिभुज किस प्रकार का त्रिभुज है ठीक है तो यह किस प्रकार का त्रिभुज है यही आपको बताना है पूल सेक्शन में जाकर वी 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 अपना माइक कॉन करके नहीं बोलेगा अंकित आपको माइक कॉन करके नहीं बोलना है कि आप अपना माइक बंद रखें इस पूरी क्लास के रिकॉर्डिंग होती है ठीक है तो आपका माइक हमेशा बंद होना चाहिए जब तक मैं आपका नाम लेकर नहीं बोलूं तो आपको माइक और नहीं करना है तो यहां पर आपको बताना है यह चित्र में जो भी त्रिवुष दिखाया गया यह कौन सा त्रिवुष जल्दी से अंसर करें काफी कम समय है आपके पस और पोल में जब सभी लोग अंसर करते हो तभी आपका अटेंडेंस भी लगता है तो इसलिए मैं करता हूँ कि सभी लोग पोल में अंसर जरूर करें और अची बात यह है कि जब जितने भी अंसर अभी तक आएं तो एक भी बच्चा का अंसर गलत नहीं आया यह काफी अच्छी बात है अपने अंसर कि आपको आपका चाट सक्षन में लिख सकते हो चलिए तो यह चित्र देखे त्रिभुज कौन सा है तो इस चित्र को अगर हम देखे तो हम क्या कर सकते हैं हमें दिख रहा है इसके दो भुजाएं ये भी 5 सेंटीमिटर की है और ये सी भी 5 सेंटीमिटर की है जबकि बीसी 4 सेंटीमिटर है तो हम क्या कर सकते हैं कि इस वाले त्रिभुज में A, C और A, B हापस में बराबर है, मतलब दो भुजा बराबर है, तो ऐसा त्रिभुज, जिसके दो भुजा बराबर है, तो नाम से ही हमें पता चलता है, संद्वी बाहू मतलब जिसके दो भुजा बराबर हो इसका अंसर क्या होगा? और जितने भी बच्ची अंसर दिये थे ये अच्छे बात है कि कोई भी एक भी बच्चा आसा ने था जिसका अंसर A, B, C या, D था सभी के अंसर B से तो इससे क्लियर है कि आप सभी को ये सारे चीज़ समझ में तो आ गई है तो एक कोश्चन और करते तो फिर से देखें ये वाला चित्र और इसमें बताएं कि ये कौन सा त्रिभुज आपको दिख रहा है जल्दी से बस मैं पोल को जैसे ही लॉंच करूंगा उसके बाद 5 सेकंड का समय आपके पास जल्दी से आप जाएं और अंसर करें जल्दी से आप लोग बताएं कि ये कौन सा त्रिभुज आपको अंसर करती हो तो अच्छी बात है मुझे पता चल जा जाता है जैसे ही आप अंसर देते हो कि ये त्रिभुज चैप्टर है त्रिभुज के बारे अब आपकी आवाज नहीं आ रही कि हो सकता है आपका नेटवर्क में थोड़ा प्राब्लेम हो तो आप एक बार या तो रिफ्रेस्स कर लो या फिर एक बार इस मेटिंग को लिफ्ट करके फिर से जॉइट कर लो जल्दी से आप लोग अंसर करें फिर मैं पोल को इंड करूंगा बस पांस सेकेंड और है आप के पांस सेकेंड और है अब मैं पोल को इंड कर रहा हूं कर दो से अब कोई भी आपका अगर डाउट हो तो आप क्या करोगे चैट सेक्शन में लिखोगी चली तो यह जो चितर दिखाया गया है यह त्रिभुज इस त्रिभुज में हम देखे तो क्या देख पारे है इसके टीनों ही भूजाएं चार-चार सेंटिमेटर की है मतलब हम क्या कर सकते हैं सीधे इसके चितर को देख के क्या कहेंगे A, C, A, B और B, C तीनों ही आपसमें बराबर है सभी 4 सेंटिमेटर की है तो ऐसा त्रिभुज जिसके सभी भुजाए बराबर है तो इसे क्या कहेगे इसका अंसर आप्शन C होगा सम बाहुत रिभुज ठीक है अच्छा एक बात बता है उस पेंदर राजपूत के नाम से जो बच्चा है उनका अंसर B है और काफी बच्चों के अंसर A थे तो यह ऐसा की हो रहा है इस कुश्चन का अंसर सभी के गलत की हो रहे अब मुझे बता है यह समझ में आया या नहीं आया यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है अच्छा यहाँ पर यह बता है सौरी बोलने कोई जरुत ने बस आप ध्यान से देखे और मुझे यह बता है अब समझ में आ गया या नहीं इसमें तीनों ही भुजा बराबर है अच्छा इसमें मैं और देख पा रहा हूँ निमिसा आपका अंसर था स्कैलेंट राइंगल ऐसा क्यों स्कैलेंट राइंगल यानि विसम बाहु में तीनों भुजा अलग होने चाहिए और किसका अंसर गलत था गाट गेमर अपका अंसर था वी सम्दी बाहुत्रि sniff अब बताएं समज में आया या नहीं आया या मैं और समझाओ यह तो काफी आसान सा कोस्चन था कितना समझ में आया या नहीं वाई लिखकर बताएं अच्छा गॉट गेमर आपका समझ में आ गया वेरे गूट चलिए तो अंसर आप लोग एक बाद देखके करें कि क्या हाँ लेकिन यह जरूर है कि ट्राय जरूर किया करें अंसर गलत हो या सही हो बढ़ ट्राय जरूर करना है चलिए तो अब क्या करेंगे एक कोस्टन और करे अब करेंगे तो ट्रीबुज देखकर बताएं इक है कौन सा त्रीबुज है जल्दवाजी में कोई नहीं अंसर करेंगे अराम से करेंगे कि यह काफी आसां सा कुछ से कुछ भूब करता है कि यह जो त्रिबुज दिख रहें आपको यह कौन सा त्रिबुज है वी पोल सेक्षान में जाकर अंसर करेंगे जल्दी से अपना माईक बंद रखेंगे तेंट्र आपना माईक उप पूल को देखें और भूजा को देखकर बताएं कि इस प्रेकार का अत्री मुझे अब मैं पूल को बस 5 सेकंड में एंड कर दोगा पास तक मैं गिंती हिंगे अब अगर अंसर करना है तो पास सेकंड आपके लपास समय है जल्दी से अंसर करें पाच चार तीन दो एक अब मैं पूल को एंड कर रहा हूँ के लिए हमेशा कि तरह चैट ओपर है हां चलिक तो अगर हम इस त्रिवुज को देखे तो इस त्रिम A, B, B, C, B, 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 B प्रकार के त्रिबुच के बारे में आपको समझ में आया या नहीं आया चली यह अगर आ गया तो आप क्या करते हैं आज की नई टॉपिक पढ़ते हैं ओधिक के आज की हम लोग एक नएए टॉपिक पढ़ते हैं तो एक नएए टॉपिक कौन सा है मीडियन यानी माध्धिका ठिक है तो माध्धिका पढ़ते हैं जिसे情 नमेदी कहें तो उसके तुम आपको द्यान से देखे लो,爵िसम बाहु को ध्यान से देख़े तो समझ में आगिया संब बाहु में सभी बुझा बड़ाबर सम्धि बाहु में दो भुजा बरावर विशम बाहु क्यों? विशम मतलब सभी अलग-अलग बाहु मतलब हुजा उसी तरीके से माध्धिका आप वर्ड जब भी देखो माध्धिका कहां से बनाओ तो माध्धिका वर्ड आप जब भी देखो तो आपके दिमाग में एक और सब्द आना चाहिए और वो सब्द क्या है मध्य बिंदू कि आपने कॉपी में नोट करके लिख लो मध्य का एक तीर का निशान बनाके मध्य बिंदू तो माध्य का जब भी आएगा तो मध्य बिंदू आएगा कि महीं का मतलब मुध्य बिंदू मिडियर मतलब अगर इंगलिश मिडियम के आप अच्छे हों तो आप लिख सक्ट मिडियर मतलब र hy कि तो मीड़ प्वाइंट का मतलब क्या हुआ मीड़ियन या मध्य बिन्दू का क्या मतलब रहीं है जैसे आप s burnt तो campaigning इस पूरी पेर की लंबाई जो है ज़िए सेंटीमेटर है पूरी पेर की लंबाई 10 cm है अब अगर इसे मैं 2 बराबर भाग में बाटू यहाँ पीछ से अगर इसे 2 में 2 बराबर भाग में बाटू यहाँ पर एक बिन्दू ऐसी है मैं बोल रहाओं कि इस पूरे पेन में एक बिंदू ऐसा है जो इसको दो बराबर भागों में बाट रहा है मतलब एक का लंबाई 5 सेंटीमीटर दूसरा 5 सेंटीमीटर सब जाके हो गया 10 सेंटीमीटर तो उस बिंदू को क्या कहेंगे मतलब वह बिंदू जो इस पेन को दो बराबर भागों में बाटे तो वह बिंदू जो इस पेन को दो बराबर भागों में बाटे उसे ही मतलब बिंदू अच्छा पेन नहीं भी दिखी तो कोई दिक्कत नहीं है वस आप इमेजिन कर लो तो अगर मैं यहां पर इस तरीके से रेखाखण बनाओ A B मैं कहरा हूँ कि यह point P जो है यह मद्ध बिंदू है तो इसका मतलब क्या हुआ AP की लंबाई और PB की लंबाई बराबर होगी जितना लंबा AP होगा उतना PB की लंबाई बराबर होगी तो तो मतलब क्या बोला आपने चे época मतलब को समझ में आगया होगा है मन्द बिंदू के पारे में आपको समझ में आया यह नहीं कि मत्द बिंदू होता गया है कि मद्ध बिंदू मतलब दो बराबर भागों में बाटने वाला पॉइंट किसी भी रेखा कर लोग तो हम लोग देखते हैं माध्धिका क्या होता है और मैं मद्ध बिंदू क्यों समझा रहा था तो सबसे पहले इसके डेफिनेशन यानि परिभासा को पढ़े तो परिभासा में तो प्ड़वे तो साथी चीज़ समझ में तो नहीं शमजमें कैसे आएगा किसे क्ला अवह क्रहे शरा से लिएगा इसका समझने के दों कि यहां पर एक मध्ध बिंदु है तो अगर इस उर दिशी की मध्ध बिंदु है तो अगर इसका मतलब तस इक्या करेगा जी सिवी को बराबर बराबर भागों में बादेगा मतलब अगर निष्ट्र कि लंबाई करें तो सीपसेंटिमीटर होगी और यह भी 5 सेंटिमेटर हो SU यह समझ में आ गया, ठीक है, तो हम क्या कहेंगी, अगर बिंदू E भुजा BC का मद्ध बिंदू है, तो हम कह सकते हैं, C, B के बराबर होगा, यह समझ में आ गया, अब अगर हम A से E को मिला दे, तो यह जो रेखा खंड आपको दिख रहा है, A से E, पहले हमको पता है, C और B ब ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्या देख रहा है, A और E को अगर हम मिला दे, तो यह जो A रेखा खंड आपको दिख रही है, A को आप क्या बोलोगे, A इस त्रीभुज की माद देखा है, अब आपको समझ में आया होगा, इसका मतलब, तो इसका मतलब देखो त्रीभुज का स इस, मसलब सिर्स कौन सा है, A, और E के सामने की भुजा कौन सी है, B, C, तो A को सामने वाले भुजा के मद बिन्दू से मिलाने वाले रेखा खंड को क्या कहेंगी, A को कहेंगी, इस त्रीभुज की माद देखा, यह समझ में आया या नहीं आया, जल्दी से बताए, त्रीभ A, B भी एक भुजा है, इस त्रीभुज की दूसरी भुजा कौन सी है, A, B, जिसे मैं हरे कलर से दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, अच्छा, मार्क सभी लोग बन रखें, इस तरीके से आप अगर मार्क आउन करते हो, तो पूरी क्लास डिश्टा होती है, तो हमें दिख रहा है कि A, B भी एक भुजा है, तो इस A, B का भी एक मद्रबिन्दू होगा, D, हमें इससे भी एक पता चल रहा है कि A, D और B, D की ल मांधिका है, हाँ, B से भी हो सकता है, बिल्कुल B से भी होगा, तो पहले आप पहले दूसरी मांधिका देखो, एक मांधिका हमें क्या मिल गई, A, दूसरी मांधिका कौन से मिल गई, C, D, और तीसरी मांधिका, देखो, अगर AC को आप अगर ध्यान से देखो, AC को मैं ब्रा अच्छे तरीके से बना दे रहा हूं ताकि आपको सही से दिखे तो एसी एक भूजा है और इसकी भी एक मध्य बिंदू होगी यहां पर जिसको मैं नाम दे रहा हूं तो अगर मैं B से F को मिला दू तो हम क्या कहेंगी यह जो रिखा ख्राइंड है बी एफ तो यह क्या होगा यह भी एक माध्यका होगा तो इस त्रीवुज में कितनी माध्यका मिल गए तीन माध्यका मिल गए एक A i दूसरा c d इसरी भी एफ यह मिली या नहीं सभी लोग टीक है, तो 3 मांद धिका होगी, तो किसी भी तरीके से आप 3 मांद धिकाए होंगी, अगर मैं इस तरीके से एक तरीबूच बना रहा हूँ, पी, क्यू, आर, ठीक है, तो इस तरिभुज की अगर मैं बात करूँ, तो हम क्या कहेंगे, अगर पी, क्यू का मन्द बिन्दू, क्यू, एम है, तो आर, एम क्या होगा, इस तरिभुज का एक मान्दी का होगा, अगर मैं कहा रहा हूँ, क्यू, आर, का एक मन्द बिन्दू, पंधर एक मांधिका हैं किना मांधिका descendants 278 कि 153 में कितने मांधिका ओगी तिन मांधिका होगी इस सारे चीजिस समय में आई आनो इस कुछ पूश्ट साह ऑज सब्कूश्ट स्मय में ही अनसर करें कौल में अंसर नहीं करना है कि लेकि पूल में आइप तो अभी किसी को भी पोल में अंसर नहीं करने तो यहां पर आपको क्या दिख रहा है इस त्रिभुज में 3 माध्धिकाएं चले कुछ कुछ मैं कोश्चन जो कुछ रहा हूं सभी को चैट सेक्षन में अंसर देना है तो मैं क्या पता चल गया डी किस का मध्ध बिंदू है सबी लोग बताएंगे डी जो क्वाइंट है किस भुजा की मध्ध बिंदू है जल्दी से बताएं देना है है कि एक आंसर सही आया है द्यां से देखेगा बिंदू बुरेखी जो है लिए हम फीकिम लीग फिल्द है थिकर एकमसर मैं बता देंगे करें अगले बार वारे से आप लोग सअब आप तो मैं पूछ सो D के बारे में तो आप बोलो कि डी किस परिस्थे थे यह परिस्थे थे ना तो भूजा एबी की मद्ध बिन्दू है ठीक हिस अब बते की मुझार कि विन्दू बिंदू E किस बुजा की मद्ध बिंदू है जल्दी से चैट सेक्षन में बताएं बिल्गुल कॉमा लगाने की कोई जरूद नहीं है अब बस C भी बोलोगे C कॉमा भी लगाने की कोई जरूद नहीं है बुजा की मैं जब बात कर रहा हूं तो भुजा कौन सी होगी यह BC भुजा होगी ना यह BC भुजा लिखा जाए तो या तो अब CB लिखो या BC लिखो दूनों ही बात बरावर है तो भुजा CB या BC की मद्ध बिंदू है ठीक है चलिए अब मैं और भी कुछ कोश्चन पूछता हूँ अब मुझे यह बताएं मिए अगर मैं यह बोलू कि AD की लंबाई या AB की लंबाई 20 cm है मतलब यह पूरी लंबाई AB की यह 20 cm है तो मुझे यह बताएं AD की लंबाई कितनी होगी AD की लंबाई कितनी होगी जल्दी से बताएं यह AD की लंबाई कितनी होगी इतना बिल्कुल सभी के अंसर बिल्कुल सही आ रहे हैं तो मुझे ये पता है कि D मद बिंदू है तो D क्या करेगा A B को तो बराबर भागों में बाटेगा अगर ये पूरा B से है तो ये 10 होगा और ये भी 10 होगा चलिए अब ध्यान से देखे एक last question और पूछ रहा हूँ अगर A F की लंबाई 8 cm है A F की लंबाई अगर 8 cm है तो मुझे ये बताए A C की लंबाई कितनी होगी अगर ये पूरी A C की लंबाई कितनी होगी ध्यान से देखके बताएं या सोग आप एक वार अपना अंसर चेक कर लोगे असोग के नाम से जो बच्चा है अपना अंसर चेक कर लोगे हाँ तो A F अगर 8 cm है तो हम कह सकते हैं C F भी 8 होगा क्योंकि F क्या है मद्ध बिंदू है तो ये दो बराबर भागों में बटेगा तो ये 8 तो ये भी 8 और A C कितना होगा A C होगा A F प्लस F C मतलब 8 जोड 8 यानि 16 cm ये सारे चीज़े में कोई भी डाउट है क्या आपका आप Y अपको अगर सारा चीज़ समझ में आ गया तो Y लिखेंगे और कोई भी डाउट है तो N ये आपको अपना डाउट टाप टाइप करके बता सकते हूँ सारा चीज़ समझ में आ गया तो आप Y लिख सकते हैं चलिए ये सारी चीज़ समझ में आ गया तो हम लोग और एक चीज़ देखते हैं एक चीज़ और बताएंगे किसे वित्री गुज में कितनी मात देखा होती है सबी लोग चैट सेक्शन में लेकर बताएं किसे वित्री गुज में कितने मीडियन होते हैं कितनी मात देखाएं होती है किसे वित्री गुज में बिल्कुल सही, किसी वित्री बुद में तीन मान दिकाएं होंगी, चलिए, सभी सिर्ष से एक-एक मेडियन होगा है, जो सामने वाले घुजा को दो बराबर भागू में बाटेगा, चलिए, अब देखो यहां क्या लिख रखा है, यह काफी important चीज है, यह सब आपके class 9th और 10 दोनों ही के लिए काफी महतपूर्ण है, यह सारे चीजा आपको ध्यान दखनी है, वेरी important, तो त्रिभुज की मान दिकाएं त्रिभुज को दो बराबर हिस्सों में बाटने का क्या मतलब हुआ, तो दो बराबर हिस्सों में बाटने का मतलब हुआ, अगर हम कहें कि यह त् यह important चीज मैं आपको बताने जा रहा हूँ ठीक है यह काफ़ी important चीज है very important मैं star माल देदू ठीक है इसको note भी कर लिए या screenshot ले ले अच्छा मैं सारी चीज जब बता दूँगा तब जाके screenshot ले लिए तो यादि यही रिफास ये बीसि के माधंधिका है सुँ क्या कर तो यहाद ने कोई भी रिफास आप बनावगे अगर मैं यहास से एक मारे का बना दू बाना के उनल थो यहां हिस्थों बाटरी एक हिस्था आपको दिखराओगा और रेंस प्लर से और दूसरा हिस्सा आपको दिख रहा है ब्लू कलर से तो यह माधिका क्या हुआ त्रिवज को दो हिस्सों में बाट दांगी और आपको यह ध्यान रखना है आपको यह वेरी इनक्राइब है इस पे आधारित आपके एक्जाम में question जोगर पूछा जाएगा तो अगर मैं बोल रहा हूँ कि एई क्या है मांते का है तो त्रिभुच ये जो blue part से मैं रंग रहा हूँ इसका छेत्रफल और जो मैं अभी green color से रंग रहा हूँ इस वाले भाव का छेत्रफल दोनों का छेत्रफल क्या होगा बराबर होगा छेत्रफल मतलब area होता है कोई भी आकरिती कितना जगह किसी भी सता पर छेकता है या लेता है उसे ही हम क्या करते हैं छेत्रफल करते हैं ठीक है छेत्रफल तो आपने पढ़ा होगा तो मैंने क्या वह ला कि इं दो नुह हम क्या लिख सकते ही आप लोग इसकी ले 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 इस प्रेंगिया काफी इंपार्टेंट है कि यह बेरी इंपार्टेंट है तो अगर इस त्राइब़ बसदि के माद रेका है तो एरिया आफ ठैंगल अबी तो आपके त्री मुग नहीं यहां दिख रहा है कि के यह त्री जैसे हैं सोलिये इसी यह एक वाल मैं इरेज कर दो ओसका हुए तो हम अगर देखते हैं त्रिभूज ए बीए त्रेफूज कहा कि यहां पर दियान से देखिए यहां पर एक त्रिभुज बनाया गया इस तरीके से इसका नाम PQ आ रहे इस तरी मुझ का नाम क्या है? PQ आ चलिए अब मैं कह रहा हूँ कि QM QM क्या है? माधिका है QM क्या है? माधिका है इसका मतलब क्या हुआ? QM माधिका होने का मतलब QM क्या हो गया? PR का मधबिन्दू मतलब PM की लंबाई और MR की लंबाई बराबर बराबर होगी आपसे अगर बूला जाए कि अगर ये 5 cm की लंबाई है PM तो MR भी 5 होगा इतना आपको बताए कि M मधबिन्दू हो गया अब मैं अगर ये बोल रहा हूँ कि इस वाले भाग का चेत्रिफल त्रिभुच QPM का चेत्रिफल दिया गया है 15 cm स्वार ये चेत्रिफल दिया रखा है 15 cm स्वार तो सभी लोग ये बताए कि इस पूरे त्रिभुच PQR का चेत्रिफल कितना होगा? पूरे त्रिबुज का चेत्रफल कितना होगा जल्दी से बताएंगे सबी लोगा अच्छा माईक अपना बन रखें जो ही बच्छ अपना माईक आउन रखा है अपना माईक बन रखें चल यह अंसर बिल्कुल सभी के सही आ रहे हैं यह कापी अछा अच्छा है तो मुझे पता है कि माधिक के लिए नीचे फीजै ठतेल किया होगा बडाबर होगा तो हम कहें कि यह वाली अगर मैं कहूं इसकी छेत्रफल 15 है तो इसकी भी छेत्रफल 15 हो जाएगी दोनों 15 15 तो टोटल एरिया कितना हो जाएगा 30 cm2 यह सारी चीज़ समझ में आई या नहीं इसमें कोई भी डाउट है क्या एक बार समझा दे रहा हूँ एक बार और समझा दे रहा हूँ और यह काफी इंपॉर्टेंट भी है आपको अच्छे से समझना भी है ठीक है ध्यान से देखिएगा मैं क्या क्या बाते बता रहा था अगर मैं यह बूलूं कि यहां पर एक त्रिभुज बनाया गया पी, क्यू, आर ठीक है अगर यहां से हम एक माधिका बनाते हैं आर से एक माधिका बनाया गया इस तरीके से इस वाले को मैं मिजा दे रहा हूँ इसको नाम मैंने दे दिया आर स तो आर स क्या है माधिका है यह चीज़ होना बहुत जरूरी है कोई और दूसरी लाइन होगी तो ऐसी नहीं होगी माधिका होनी बहुत जरूरी है माधिका मतलब क्या इस क्या है इक्यू का मध्य बिंदू इस क्या होना चाहिए इक्यू का मध्य बिंदू होना चाहिए मध्य अच्छा मायक अपना बन रखे सारी चीज़ समझ में आएगी मैं यह बार-बार रिपिट इसलिए कर रहा हूं क्योंकि यह काफी इंपोर्टेंट टॉपिक है इसलिए मैं बार-बार रिपिट कर रहा हूं तो यह मैं पूछ रहा था कि अगर यह वाले भार त्रिभुज मैं आपसे बोल रहा हूं त्रिभुज RPS का च्छेत्रफल AR मतलब एरिया त्रिभुज इसका च्छेत्रफल 20 cm2 दी गई है इसकी च्छेत्रफल 20 cm2 दी गई है यह वाले भार त्रिभुज की ठीक है तो मुझे यह बता है पूरे त्रिभुज त्रिभुज TQR का च्छेत्रफल कितना होगा चालीज हाँ बिल्कुल सबी लोग अपना माइक बन रखे ठीक है तो जो बच्छे रिपीट करने बोल रहा था वह एक बार ध्यान से सुनने तो हम यह कह सकते हैं कि अगर RPS का च्छेत्रफल 20 है तो SQR त्रिभुज SQR का भी अपना माइक बन कर दे otherwise सभी को disturbance हो दी है जो भी बच्छा अपना माइक को आपना माइक बन रखे हम यह कह सकते हैं सभी च्छेत्रफल या इरिया क्या होगा या भी कीusta स्क्वयर ही होगा क्योंकि यह एक माइक अदिका है तो 2-รाबर माइक आपता है तो 2-0 को जोड़ेगी 20 20 इसमें कोई भी डाउट है अब समझ में आया या ने अब सारी बाते समझ में आ गई या ने अगर समझ में आ गई तो भी क्या करना है कोई भी अपना क्लास यह लेफ्ट करके नहीं जाएगा और अगर कोई डाउट है तो अभी रुक कर पूछ भी लें तो आपका होंवर्क क्या है तो आज का होंवर्क है आपका एक्सरसाइज 2.2 और 2.2 ध्यान रहे ना कि जैसे बुक स्टार्ट होती है तो वहां पर भी एक्सरसाइज 2.2 मिलेगा तो वह वाली 2.2 तो काफिक पहले हो चुटी है यह त्रिभुज में देखना त्रिभुज वाले चैप्टर में तरफ वर्क बुक बाला हाँ वर्क बुग नीव का रि 2.2 फिर एक्सरसाइज 3.1 यह दो एक्सरसाइज आपको करना है तो एक्सरसाइज 2.2 और एक्सरसाइज 3.1 आप सभी को बनाना है तो आपको एक्सरसाइज 2.2 और 3.1 करना है अच्छा कोई बच्चे ऐसा है कि जिसके पास बुक अब तक नहीं है कि यह सब ठीक है तो आपको पता है आपको क्या करना है आप जल्दी से इसकी स्क्रीन सॉट लेने हैं जल्दी से आप जैसे ही मैं दिखाऊं तो आपको क्या करना है इसकी स्क्रीन सॉट लेना है कौन-कौन सा कोश्चन एक कोश्चन यह हुआ दूसरा कोश्चन यह हुआ हाँ तो जिसके पास भी नहीं है स्क्रीनसॉस्ट ले लेंगे जल्दी से कि अच्छा आप सभी कि शूल खुल गए या नहीं कब से स्कूल खुल väले है स्कूल कब से को लोगा मन्ड़े से मन्ड़े से क्षूल दी टिक अगर स्क्रीनसॉस्ट ले लिए तो क्लास लेफ्ट करके आप जा सकते हो और कोई डाउट है तो रुखेंगे अगर थीक है 22 को पुल लेगे साइट अगर ले लिया तो बताएंगे लिख चैट सेक्षिन में लिख कर बताएंगे अगर ले लिया तो आप बताएंगे जल्दी से कि 2.2 और 3.1 यह दोनों एक्सराइब तो यह वाली है कि यह दो बताना है कि बुजा का क्या नाम है को न का क्या नाम है शिर्स का क्या नाम है ठीक एगर इसकी स्क्रिंसोर्ट जल्दी जले फिर मैं एक्सराइज 3.1 की पेज दिखाऊंगा फिर आपलोग उसकी स्क्रिंसोर्ट ले लेना ठीक एगर ले ले लिया